दोस्तो बिग बोस ओडिरी के लाइफ फीड में घर के अंदर इस समय यदि आप फुकरा इंसान और एल्विस यादव की बातों को सुनेंगे तो आप अपनी हसी पे कंट्रोल नहीं कर पाएंगे क्योंकि इस समय दोनों ही कंट्रोल मिलकर अविनास की दजियां उड़ा रहे हैं दरसल हुआ कुछ ही हूँ था कि कुछ से में पहले ही फुकरा इंसान ने अविनास के साथ में बेट कर अपने बीच में जितनी भी गलत फेमिया थी उनको दूर किया जो भी लड़ाई जगड़ा था दोनों के बीच में टास्क के दुरान जो बीते दिन गर के अंदर जगड़ा हुआ था उसको शोट आउट कर लिया और एक दूसरे के साथ गले मिलकर सारी बातों को वहीं पर गार दिया यानि कि अब उनके बीच में जो भी गलत फेमिया थी वो दूर हो चुकी है और एक नई सुरुवात कर रहे हैं और ये सारी बाते कार देनेरिया माने के बाद में फुकरा इंसान ने एल्विस को बताई और एल्विस को बताया कि अविनास से क्या-क्या बाते हुई इस बात फुकरा इंसान ने एल्विस को बताया कि मैंने उसको टास्क में जो गदा बोला था ना उस बात से उसका मूँ फूला हुआ था उस बात से वो नाराज हो गया था ये सुनकर एल्यूस को असी आ गई और एल्यूस ने कहा कि साड़ा को गदे को गदा बोलकर तुम गदे की बेज़ती कर रहे हो गदा तो मेंती होता है पर ये तो साड़ा दिन पर पड़ा रहता है इसलिए गड़ा बोलकर गड़े की बेज़ती मत करो ये तो साड़ा खचर है खचर वहीं दोस्तों इसके बाद मैं फुकरा इंसान ने कहा कि एक बात तो है ये कभी भी अपनी गलती नहीं मानता है चाहे कोई भी हो कुछ भी हो जाए मैं कहे दूँआ कि मेरी गलती नहीं भी होगी तो मैं अपनी गलती मान लेता हूं लेकिन या अविनास साड़ा खुद की गलती एक बार भी नहीं मानता है इसने एक बार भी आगे से मेरे को सोरी नहीं बोला कभी भी जिसके बाद एल्विस ने भी कहे दिया कि तब ही तो कहते हैं कि वो गदा है और इस बात को लेकर दोनों पूरी तरीके से हन्स पड़े कुल मिला कर दोनों मिलकर यहां पर अविनास की बेंड बजाने में लगे हुए हैं फिलाल आपको कैसे लगे इनके मस्ती हैं मैं कॉमेंट में जरूर बताएं लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमार साथ बन रही है ताकि बिग बॉस से जुड़ी हर ख़बर आप तक पहुंचे सिब सबेले हैं